आज़ाद bharat के इतिहास में जाँच एजेंसीज के नाम पर इतना भद्दा मजाक आज दिन तक कभी नहीं हुआ। किस तरह मोदी सरकार जाँच एजेंसीज के थ्रू विपक्ष पर दबिश डाल रही है, उनको बदनाम कर रही है, दिन रात विपक्ष को खत्म करने की साजिश रची जा रही है। और आज सुबह सात बजे से arvindkejriwal के पर्सनल सेक्रेटरी और उनके एक सांसद पर दस ठिकानों पर ED रेड कर चुकी है। और इत्तेफाक यह है कि कल आतिशी, जो विधायक हैं आम आदमी पार्टी की, उन्होंने कहा था कि ED के खिलाफ आज वो बहुत बड़ा खुलासा करने वाली हैं। इस मुद्दे पर आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और जो बड़ा खुलासा किया, इस पर मैं बाद में आऊँगा। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर क्या है आपकी स्क्रीन पर। दिल्ली के सीएम arvindkejriwal के पर्सनल सेक्रेटरी वैभव कुमार और आप सांसद एनडी गुप्ता के घर पर आज 6 फरवरी को ED की रेड हुई है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी नेताओं और आप से जुड़े लोगों के ठिकानों पर ED तलाशी ले रही है। ED की यह कार्रवाई मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े एक मामले में हो रही है। आम आदमी पार्टी की नेता आतिशी इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं और सबसे पहली बात उन्होंने कही, मोदी सरकार जो मर्जी कर ले, हम मोदी सरकार से नहीं डरते। क्या कहा आतिशी ने, आपके सामने इस वीडियो में सुनिए आतिशी ने क्या कहा।
ये क्या प्रयास है ED का? ये क्या प्रयास है भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार का कि वो अपनी एजेंसीज के माध्यम से आम आदमी पार्टी को डराने की कोशिश कर रही है, धमकाने की कोशिश कर रही है और हमारी बात को दबाने की कोशिश कर रही है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी को और उनकी एजेंसियों को जो ED और सीबीआई हैं, ये बताना चाहती हूं कि आम आदमी पार्टी आपकी धमकियों से डरने वाली नहीं है। पिछले दो साल से इसी तरह आम आदमी पार्टी के नेताओं को डराया धमकाया जा रहा है। इस तथाकथित शराब घोटाले के नाम पर कभी किसी के घर छापा पड़ता है, कभी किसी और के घर छापा पड़ता है, कभी किसी को समन आता है, कभी किसी को गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन इस दो साल के इन्वेस्टिगेशन में अभी तक ED को कुछ नहीं मिला।
दोस्तों, आतिशी ने यह प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए बुलाई क्योंकि वो उन्होंने बताया कि सन 2000 में सुप्रीम कोर्ट का, माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया था, एक आदेश आया था और इस आदेश में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिस इंसान से पूछताछ होगी उसकी पूरी सीसीटीवी कवरेज होगी और उस सीसीटीवी कवरेज में वीडियो रिकॉर्डिंग भी होगी और ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होगी, क्योंकि एग्जैक्ट क्या पूछा गया, क्या क्वेश्चन हुई, क्या क्वेश्चनिंग हुई, क्या पूछताछ हुई, वो ऑडियो रिकॉर्डिंग से ही सही तरीके से सामने आएगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि वीडियो रिकॉर्डिंग भी होगी और ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होगी। आतिशी ने यह इसलिए बोला क्योंकि जो तथाकथित शराब घोटाला है, जो मोदी सरकार इल्जाम लगा रही है आम आदमी पार्टी पर, इस मामले से जुड़े काफी लोगों को ईडी, मोदी सरकार की ईडी टॉर्चर कर चुकी है। क्या कहा आतिशी ने आपके स्क्रीन पर?
एक विटनेस ने कहा कि उन्होंने ईडी वालों ने इतनी जोर की थप्पड़ मारा कान पे कि कान की पट्टी फट गई। इस वजह से इस दबाव में उन्होंने स्टेटमेंट दिया। एक विटनेस ने कहा कि उनको ये कहा गया कि अगर आप नेताओं के खिलाफ बयान नहीं दिया तो, तो हम देखेंगे कि तुम्हारी बेटी कॉलेज कैसे जाती है। एक और विटनेस को डराया गया, उसको कहा कि तेरी बीवी को अरेस्ट कर लेंगे, तेरी बीवी को जेल के अंदर डाल लेंगे अगर तुमने आम आदमी पार्टी के नेताओं के खिलाफ स्टेटमेंट नहीं दिया। तो बार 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 अलग-अलग लोगों को डरा के धमका के गलत स्टेटमेंट साइन कराए।
दोस्तों, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए आतिशी का यह कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का जो 2020 का जो ऑर्डर, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ये बोलता है कि सीसीटीवी रिकॉर्डिंग में ऑडियो भी होनी चाहिए, वीडियो भी होनी चाहिए, तो ये जो चीज है ये ईडी पर भी लागू होती है। आतिशी ने एक घटनाक्रम का हवाला देते हुए कहा कि एक व्यक्ति से पूछताछ की जाती है ईडी द्वारा, और जो पूछताछ की जाती है और उसकी जो ऑडियो रिकॉर्डिंग और जो वीडियो रिकॉर्डिंग होती है और जो पूछताछ की जाती है उससे विपरीत अदालत में दस्तावेज रखे जाते हैं। और जब वो व्यक्ति चैलेंज करता है कि रिकॉर्डिंग में कुछ और पूछा गया और दस्तावेजों में कुछ और कहा जा रहा है, कुछ और रखा जा रहा है, कुछ और ही पिक्चर बयां की जा रही है, और जब उसने चैलेंज किया कि वो ऑडियो रिकॉर्डिंग मुहैया करवाई जाए, तो ईडी ने क्या जवाब दिया बतौर आतिशी, आइए सुनते हैं आपके स्क्रीन पर।
अब एक अक्यूज्ड ने कुछ दिन पहले कोर्ट में एप्लीकेशन डाली और कहा कि मुझे सीसीटीवी फुटेज चाहिए, तो क्या हुआ? उन्होंने एप्लीकेशन क्यों डाली? क्योंकि उनका जो ये अक्यूज्ड थे, एक सरकारी गवाह से ईडी में आमना सामना करवाया गया। उस आमने सामने में सवाल जवाब हुए, स्टेटमेंट्स दी गई, अक्यूज्ड द्वारा दी गई, सरकारी गवाह द्वारा दी गई। इस पूरी प्रक्रिया में उस कमरे में एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था। ये पूरी प्रक्रिया सीसीटीवी कैमरा की निगरानी में हुई। लेकिन जब वो स्टेटमेंट कोर्ट में जमा कराई गई तो अक्यूज्ड ने देखा कि जो बात कमरे के अंदर हुई थी और जो बात कागज पर आई है वो दोनों अलग-अलग हैं। और इसीलिए इस केस के उस अक्यूज्ड ने सीसीटीवी फुटेज के लिए एप्लीकेशन डाली। और आपको पता है, जब ईडी ने वो फुटेज दी तो उन्होंने उस फुटेज का ऑडियो डिलीट कर दिया। सिर्फ वीडियो फुटेज दी गई, ऑडियो फुटेज डिलीट कर दी गई और सारा एविडेंस कि वास्तविक तौर पे उस कमरे में क्या बात हुई थी, उस सारे एविडेंस को ईडी द्वारा डिलीट कर दिया गया है।
तो दोस्तों, आपने देखा ईडी द्वारा सुप्रीम कोर्ट के 2020 के उस आदेश की भी धज्जियां उड़ाई जाती हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग गायब कर दी जाती है। और बतौर आतिशी उनका यह बोलना है, ये पहली दफा नहीं हुआ कि ईडी ने ऑडियो रिकॉर्डिंग गायब की हो, ऐसा काफी दफा हो चुका है। दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल, आखिर ये चीज बार-बार क्यों हो रही है? तो अगर हो रही है तो अदालतें सब पर खामोश क्यों हैं? मैं अभी तक नहीं भूला हूं कि किस तरह चीफ जस्टिस साहब चंद्रचूड़ साहब ने जो मेयर की इलेक्शन हुई उस पर उन्होंने कितना सख्त तेवर अपनाया। उन्होंने यहां तक कह डाला कि ये लोकतंत्र की हत्या है।
By what has happened.
Your lordships may see the entire video. Your lordships may see the ballot papers if required, my lord.
Is this, is this behavior of a returning officer? Looks at the camera, defaces the ballot, and then, and obviously, where there is a, where there is a cross at the bottom, he just keeps it into the uh, tray. The moment there's a cross at the top, the man defaces the ballot and then looks at the camera to see who's looking at him.
But insofar as that observation concerned, my lord, your lordship,
Please tell your returning officer that, that the Supreme Court is watching over him.
my lord,
And we will not allow democracy to be murdered like this.
your lordships may kindly have
The only thing, the only thing, the great stabilizing force in this country is the purity of the electoral process.
correct.
And what has happened here?
No, no, no dispute on that, but there cannot be any dispute on that.
What has happened here?
But, my lord, your lordships have only one side of the picture, my lord, your lordships.
Not the
तो सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट, माननीय डी वाई चंद्रचूड़ साहब इन जांच एजेंसीज पर जो मोदी सरकार के इशारे पर नाच रही हैं, इन पर अंकुश जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि किस तरह आप भी देख रहे हैं कि अलोकतांत्रिक तरीके से, गैर लोकतांत्रिक तरीके से ये एजेंसीज काम कर रही हैं और विपक्ष को दबाने का, विपक्ष को कुचलने का, विपक्ष को खत्म करने का मोदी सरकार के कहने पर ये काम कर रही हैं। तो मेरी गुजारिश है माननीय सुप्रीम कोर्ट से कि इन एजेंसीज पर अंकुश लगाना बड़ा जरूरी है, क्योंकि अगर विपक्ष नहीं रहेगा तो लोकतंत्र जिंदा कैसे रहेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।